Taj Mahal में आज सुबह सुबह जिस तरह से अफरा तफरी देखी गई, ऐसा माहौल पहले कभी नहीं देखा गया। लोगों का कहना है कि जो यहाँ Taj Mahal से जुड़े हुए हैं या Taj Mahal जो एएसआई से जुड़े हुए हैं, सीआईएसएफ से जुड़े हुए हैं या Taj Mahal के आसपास जिनकी शॉप्स हैं, कि उन्होंने ऐसी अफरा तफरी का माहौल कभी नहीं देखा। आठ बजकर उनसठ मिनट पर 112 नंबर पर एक कॉल की जाती है और जिसमें कहा जाता है कि रोक सको तो रोक लो, Taj Mahal में बॉम्ब प्लांट कर दिया गया है। और ऐसे में ये तुरंत कॉल Agra पहुंचती है, जो 112 नंबर का जो हेडक्वार्टर है यानी लखनऊ, वहां से, और आला अधिकारियों को अवगत कराया जाता है कि कोई एक व्यक्ति ने कॉल की है जो ये कह रहा है कि सेना भर्ती में वो गड़बड़ियां चल रही हैं और ऐसे में Taj Mahal में बॉम्ब प्लांट कर दिया गया है। वक्त ना गंवाते हुए आला अधिकारी तुरंत जॉइंट कोऑर्डिनेशन के साथ ये तय करते हैं कि Taj Mahal को खाली कराना है, क्योंकि उसके अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं है। अफरा तफरी ना फैले, लोगों में पैनिक ना बढ़े, इसलिए एक प्लानिंग के साथ तमाम अधिकारी कहते हैं कि एक वीआईपी एंट्री होने जा रही है और ऐसे में Taj Mahal को खाली कराया जा रहा है और धीरे-धीरे लोगों को, जो तमाम पर्यटक हैं, उनको बाहर कर दिया जाता है। लेकिन कुछ समय बाद ही यह स्पष्ट हो जाता है कि एक व्यक्ति ने Taj Mahal में बम होने की सूचना दी है और उसके बाद सीआईएसएफ, Agra प्रशासन और पुलिस की पूरी तरह से जॉइंट कोऑर्डिनेशन के साथ Taj Mahal में सर्च ऑपरेशन करना शुरू कर देती है। और करीब एक घंटे के बाद जब पूरी तरह से Taj Mahal के चप्पा चप्पा को छान लिया जाता है और उसके बाद ये तय होता है कि जो कॉल की गई है उस पर जो सूचना दी गई है वो पूरी तरह से फर्जी है और फर्जी सूचना के आधार पर कहीं ना कहीं सेंसेशन फैलाने की कोशिश की गई है। और ऐसे में सर्विलांस टीम को लगा दिया जाता है और ये जानकारी निकल कर आती है कि Taj Mahal में बॉम्ब होने की जो बात कही गई है वो व्यक्ति, उसकी जो लोकेशन है वो फिरोज़ाबाद में है और ऐसे में कई सारी टीमों को फिरोज़ाबाद रवाना कर दिया गया है और उस व्यक्ति को भी ट्रेस कर लिया गया है, ऐसा आला अधिकारी दावा कर रहे हैं। कुल मिला के कहा जा सकता है कि भूतो न भविष्यति, या, यानी ऐसा कभी पहले न कभी हुआ है और न ही शायद इस तरह कभी होगा कि Taj Mahal में एक बॉम्ब होने की सूचना पर जिस तरीके से अफरा तफरी का माहौल बना रहा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस पूरे प्रकरण में प्रशासन का जो रोल है बहुत ही काबिल तारीफ़ है कि उन्होंने कोऑर्डिनेशन के साथ और काफ़ी हद तक पैनिक ना फैले इसके लिए एक बहुत अच्छी प्लानिंग की और तुरंत Taj Mahal को अपने कब्जे में ले लिया।
लगातार भारत सरकार यानी होम मिनिस्ट्री लगातार उत्तर प्रदेश सरकार के टच में थी कि Taj Mahal में जो बॉम्ब होने की सूचना है उससे किस तरह से निपटा जाए। Bomb disposal squad, Agra police के स्पेशल कमांडो यानी स्वैट टीम और स्पेशल टास्क फोर्स, इसके साथ ही सीआईएसएफ ने Taj Mahal में सिक्योरिटी चेक करना शुरू कर दिया। और जब इस बात की तस्दीक हो गई कि Taj Mahal में जिस व्यक्ति ने जो सूचना दी है वो फर्जी है, वो गलत है, उसके बाद अधिकारियों ने चैन की सांस ली। इसके साथ ही लोगों को भी राहत मिली, क्योंकि जिस तरीके से अचानक से उनको बाहर किया गया, लगातार लोगों में एक तरह से घबराहट उनके साफ-साफ उनके चेहरे पर महसूस की जा सकती थी। वहीं जो तमाम जो लोग हैं वो इस बात को लेकर भी अधीर हो रहे थे कि उनकी किसी की फ़्लाइट छूटनी है, किसी की ट्रेन निकल जाएगी और ऐसे में वो ताज का दीदार कब करेंगे। लेकिन जब पूरी तरह से सिक्योरिटी चेक हो गया और ये गलत सूचना निकली, उसके बाद Taj Mahal में प्रवेश की इजाज़त दे दी गई और लोगों ने, जो पर्यटकों ने भी राहत की सांस ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।